इजी टू डिजैन में आपका स्वागत है आज हम सिखेंगे फुल राउंड फिलिट क्या होता है और इसे कैसे योज करते हैं तो चलिए शुरू करते हैं फिलिट फोर पे राइट किलिक करें और इसे डिलिट कीजिए फिलिट कमांड का आइकन दिया गया है इसके नीचे एक एरो है इस पे किलिक करें और फिलिट पे किलिक करें फिलिट टाइप में सेलेक्ट किजिए फुल राउंड फिलिट और आइटम्स टू फिलिट बाले बॉक्स में किलिक करें यहां पर 3 box दिया गया है 3 box में एक एक face select करना होगा पहला box में side face 1 दूसरा box में center face और तीसरा box में side face 2 तो हम पहला box में side face 1 select करेंगे तो हम ये face select करेंगे दूसरा box में center face के लिए हम ये face select करेंगे और तीसरा box में side face 2 के लिए हम ये face select करेंगे तो देखिए यहाँ पे full round fillet का preview दिखाई दे रहा है एक जरूरी बात full round fillet में आप fillet का radius अपने हिसाब से नहीं दे सकते हैं या इसके dimension के हिसाब से इसे round कर देता है और इसे okay कीजिए तो यह देखिए selected face पे full round fillet apply हो गया हमें दूसरा example से देखेंगे तो top plan select कीजिए sketch normal view circle command की मनदद से एक circle draw करेंगे इसमें features tool लगाएंगे तो features पे click करें extruder boss base 70 mm thickness okay कीजिए features पे click करें fillet full round fillet select कीजिए पहला face select कीजिए दूसरा face और select कीजिए तीसरा face और okay कीजिए तो यह देखिए यह ball बन गया full round fillet की मदद से बहुत आसान है अब practice करते रहें वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद कीजिए और